लेकिन उसे पहले अप से थोड़ी ही देर में गंगोतरी और यमनोत्री के कपाट खुल जाएंगे मंदिर समिती के मताविक मा गंगा की डोली मुखवा से गंगोतरी धाम बहुत चुकी है इसके लवा माई अमुना की डोली भी खरसाली गाउं से अपने धाम के लिए निकल चुकी है आज इन अलग-अलग धामों की रौनक देखने लाइक है कहीं डामुनू बैंड का जल्वा है तो कहीं महिलाओं की अग्वाई वाला बैंड छाया हुआ है हम आपको लाइप तस्वीरों के माध्य हमसे दिखा रहे हैं सुभा जब केदारनाध धाम के कपाट खोले तो किस तरह से भक्तों में उच्छा और जोक्ष्ट अजर आया है और अब कुछी देर में यमनोत्री और गंगोत्री के कपाट भी खोल दिये जाएंगे उतराखन के उतरकाशी में सित गंगोत्री और यमनोत्री चार धाम यात्रा के मुख्य पड़ाव हैं और भक्तों में इसके लिए बेहद उच्छा है यात्रा के लिए निकले भक्त अब बस कुछी शड़ों में मा गंगोत्री और यमनोत्री के दर्शन कर पाएंगे पूरे टीमिन दौर से आए ये कितने दिन पहले से त्यारी करते हो आप लोग दो मैने से त्यारी कर रहे हैं बाबा किया और पच्चीट पच्चीश ड्हों का केजिए करना रहता है तो बच्चेस में आदे गंडे वार्म आप करते पी डोल उठाके वाफ करते हैं उसके बाद फीरीर सब चलती तीन गंटे क तो देके इस तरीके से त्यारिया होती हैं बाबा केदार के कपाट खुलने से पहले और ये डोल ताशे बजाती हुई महिला है इनके चेहरे के ले हुए जरा सी तकार नहीं है ट्राक करके आए बहुत पहले से त्यारी करते हैं लेकिन उच्छा इस वक्त चरम पर है और यही इस केदार घाती को सबसे जादा खुबसूरत बना रहा है भक्तों की आस्ता बाबा केदार के कपाट खुलना फूलों से सजा हुआ ये प्रांगर और ढोल ताशे बजाते हुए ये तमाम लोग तो भक्तों में बाबा से मिलने का उत्सा कुछ इसकदर है कि पूरी केदार घाटी इस वाक्षिव में हो गई है हर ओर भक्ती और आस्ता की बयार भह रही है और बाबा के प्रिये डंब्रू की ध्वनी से पूरी केदार घाटी जो है वो गूज रही है आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि किस तरह से लोग जो है वो डंब्रू बजा कर बाबा को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं और इस वक्त कि ये जो तस्वीरे हैं ये बेहत मन्मुहक बेहत सुंदर तस्वीरे हैं सीदे के दार नाद घाटी से और उत्तरकाशी में माय यमुना की चल विग्रह डोली आज अपने माय के खरसाली से यमुनोत्री धाम के लिए रवाना हो गई होमगाड के महिला बैंड ने चल विग्रह डोली की आत्रा के दौरान धार में धुन बचाई अपसे कुछ देर बाद दुपहर में यमुनोत्री धाम के कपाड शधालूओं के लिए खोल दिये जाएंगे